के पास एक 70 का आपनी है और 35 का आपनी है तो यहां रिजट अपने आप क्या आना चाहिए एक में P आना चाहिए और एक में F आना चाहिए कोई दिक्कत है तो I am now going to use the if function करें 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 इक वर टू और प्लस से MS Excel में पर्मूला इस्टाट होता है यह रिवीजन भी होते है इक वर टू आप जैसे ही I चाहिप करेंगे तो एक चाहर्ट गिरता है द्रॉप डाउन में भी गिरता है इस में the collection of all the formula बस आए जैसे I जबाएंगे तो I की पूरी लिष्ट आजाएगी A दबाएंगे तो A की लिष्ट आजाएगी S दबाते हो तो S की लिष्ट आजाएगी और C भी यूज़ किये जे, count, counter, counting और उसका भी लिष्ट करता है कोई डाउन है? I दबाएं यहां तो आप फुट टाइप कर लिजे या I से L if में सरच करके और tap दबाएंगे tap दबाने से क्या होता है? आपको यहां तक वो खुट टाइप करके लिएंगे पुट आप यहां तक किसी को कोई दिकर? अब हम Criteria Check कर लिए जाएगा that is Criteria Check या Logic Check क्या कहा जाएगा? Criteria Check या पुट लिए इस चीज को नोट कर लिए अपर दिए Criteria Check और Logic Check May I move? May I move? Good एक है मेरा Criteria मैंने पहले से क्या तरह के रखा हुआ है सब्तर हो, सब्तर से बड़ा हो तो पास नहीं तो देख शुरू करें अब अगर हम इसको मान के चलें क्या मान के क्या चलें तो कि अगर डेटा बना कह रहा है एक्सल में तो यह हर आरश में ABCD के रूप में होगा या नहीं होगा तो आका चेक करने वाला कंडिशन किस कॉलम में है चेक किसके बेश्पदर में है टोटल के बेश्पदर तो आपका क्या होगा? या 1 होगा या 2 होगा या 2 होगा या 3 होगा मतलब हमको चेक करना है एक्टू का डेटा या एक्टू को हेडर है तम चेक करेंगे एक्टू एक्टू किसी को इसमें कोई दिक्कात है अभी पूछ लो लिए लेज़ा रूपकर को इन ही लेकिन गुद्फ यहां दिक्कात है यानि कि आप एक्टू कहते है तुम सब्गार को चेक्ट हाई अगर मैं सब्गार को डिरेक्ट चेक करूं तो मना नहीं करेगा लेकिन हमेसा एंशर किस पर आएगा सब्गाएं सब्गार्णेम तो उसमे